पति द्वारा honeymoon के लिए गोवा की बजाय अयोध्या ले जाने पर महिला तलाक चाहती है। Madhya Pradesh की एक महिला ने अपनी शादी के पाँच महीने बाद ही अपने पति से तलाक मांगा है, क्योंकि उसने उसे गोवा में honeymoon देने का वादा किया था, लेकिन इसके बजाय उसे अयोध्या और वाराणसी ले गया। फ्री प्रेस जर्नल की एक रिपोर्ट के अनुसार, दंपति के अपनी यात्रा से लौटने के 10 दिन बाद 19 जनवरी को असामान्य मामला भोपाल पारिवारिक अदालत में पहुंचा। महिला ने अपनी तलाक याचिका में कहा कि उसका पति IT sector में काम करता है और उसे अच्छी सैलरी मिलती है। वह एक कामकाजी महिला भी हैं और अच्छा कमाती हैं, यानी honeymoon के लिए विदेश जाना उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं थी। आर्थिक तंगी न होने के बावजूद महिला के पति ने उसे विदेश ले जाने से इनकार कर दिया और भारत में ही किसी जगह घूमने की जिद करने लगा। उन्होंने दावा किया कि उन्हें अपने माता-पिता की देखभाल करनी है, जिसके बाद दंपति अपने honeymoon के लिए गोवा या दक्षिण भारत जाने पर सहमत हुए। हालांकि बाद में उन्होंने अपनी पत्नी को बताए बिना अयोध्या और वाराणसी के लिए उड़ानें बुक कर लीं। उन्होंने यात्रा से केवल एक दिन पहले उन्हें बदली हुई यात्रा योजनाओं की जानकारी देते हुए कहा कि वे अयोध्या जा रहे हैं क्योंकि उनकी मां राम मंदिर प्रतिष्ठा समारोह से पहले शहर का दौरा करना चाहती थीं। उन्होंने उस समय यात्रा पर कोई आपत्ति नहीं जताई और बिना किसी बहस के योजना के साथ आगे बढ़ गईं। हालांकि जैसे ही वे तीर्थ स्थलों से लौटे, उन्होंने अपने पति से तलाक लेने के लिए पारिवारिक अदालत का दरवाजा खटखटाया। अपने बयान में उन्होंने यह भी दावा किया कि उनके पति अपने परिवार के सदस्यों का उनसे ज्यादा ख्याल रखते हैं। इसी बीच उसके पति ने कहा कि उसकी पत्नी सिर्फ हंगामा कर रही है। दंपति वर्तमान में भोपाल family court में परामर्श प्राप्त कर रहे हैं।